Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ का the little girl full chapter, बहुत ही जल्दी। तो ये कहानी है केजिया की। जो केजिया थी वो एक छोटी सी बच्ची थी जो कि अपनी मम्मी पापा और ग्रैंड मदर के साथ रहा करती थी। केजिया अपने फादर से बहुत डरती थी। आप में से कौन-कौन बच्चा अपने पापा से डरता है, कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके ज़रूर बताना। जैसे ही केजिया अपने पापा को ऑफिस जाते हुए देखती थी वो बहुत खुश हो जाती थी। मेरे पापा जब भी बचपन में ऑफिस जाते थे मैं टीवी चलाकर देखता था, तो ऐसा करता था। तो देखो केजिया भी कुछ इसी तरीके की है, जैसे ही पापा ऑफिस जाते हैं उसको थोड़ी सी रिलीफ महसूस होती थी कि हाँ भाई चलो अच्छा हुआ। केजिया अपने पापा से इतना डरती थी that she use to stutter, मतलब कि एक तरीके से हकलाने लग जाती थी। आ, ऐसे करके बात करते हैं ना कुछ लोग बीच में अटकने लग जाते हैं बोलते बोलते, वो चीज़ उसके साथ होती थी जब वो अपने फादर के सामने होती थी। जो उसके फादर थे वो केजिया को ऐसा लगता था कि बहुत ही ज़्यादा हार्श हैं, रूड हैं और क्रिटिकल ह्यूमन बीइंग है। क्रिटिकल ह्यूमन बीइंग का मतलब होता है कि हर किसी इंसान के अंदर मिस्टेक निकालने वाले, हर चीज़ के अंदर मिस्टेक निकालने वाले। हार्श और रूड का मतलब कि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट टाइप का नेचर था उनका, बहुत ही गुस्से वाले थे। तो आई होप ये चीज़ अब आपको क्लियर हुई होगी। जो केजिया की ग्रैंड मदर थी वो हमेशा से ये चाहती थी कि केजिया अपने पेरेंट्स को अच्छे से अंडरस्टैंड करे, उनसे अच्छे से बात करे। तो वो केजिया को बोला करती थी बेटा जाओ ड्राइंग रूम में अपने पेरेंट्स से बात करो। अब केजिया मम्मी से तो बातचीत कर लेती थी, उसकी थोड़ा बहुत मम्मी से अच्छा बॉन्ड भी था, लेकिन पापा से वो बहुत डरा करती थी। उसको ऐसा लगता था जैसे कि उसके दोनों ही पेरेंट्स यानी कि मम्मी पापा उसके लिए डिफरेंट है, they are different towards her, indifferent towards her. एक दिन की बात होती है, दादी जी बोलती हैं केजिया को कि बेटा ऐसा करो तुम एक पिन कुशन बना लो अपने पापा के बर्थडे के लिए। केजिया बहुत खुश हो जाती है, वो पिन कुशन को बनाना शुरू करती है। सर पिन कुशन कैसा दिखता है? कुछ इस तरीके का। तो जब केजिया इस पिन कुशन को स्टिच कर रही होती है तो तीनों साइड अच्छे से स्टिच करने के बाद इसके दिमाग में आता है अच्छा अब मैंने तीनों साइड तो बना ली इस पिन कुशन की, लेकिन अब इस एक साइड से मैं इसके अंदर कुछ डाल तो दूं। अब केजिया रुई ढूंढती है और भी बहुत सारी चीज़ें ढूंढती है, उसे कुछ भी नहीं मिलता। लेकिन जब वो अपनी मम्मी के रूम में जाती है तो उसके बेड के साइड में एक टेबल पर कुछ पेपर रख, रखे हुए दिखते हैं। अब केजिया सोचती है कि ये पेपर तो बहुत बढ़िया है, उन पेपरों को वो फाड़ती है और इस पिन कुशन के अंदर घुसा देती है। पूरे के पूरे पिन कुशन को अच्छे से वो पेपर घुसाने के बाद ये स्टिच कर देती है। तो जो फोर्थ साइड होती है उसको भी ये सिल देती है। स्टिच करने को बोलते हैं हम लोग बेटा सिलना। तो अभी तीन साइड सिली थी, एक साइड ओपन क्यों थी, जिससे कि इस पिन कुशन के अंदर कुछ वो भर सके। अब उसने क्या भर दिया था? पेपर। कहाँ से लिए थे पेपर? अपनी मम्मी के रूम से।
बाय मिस्टेक जो केजिया ने पेपर फिल करे थे वो उसके फादर के बहुत इंपॉर्टेंट पेपर थे, जिनको वो यूज़ करने वाले थे for the speech at port authority. तो उन्हें कहीं पर स्पीच देनी होगी, पोर्ट अथॉरिटी में उन्हें स्पीच देनी थी, वहाँ पर इन पेपर्स का इस्तेमाल करने वाले थे। अब केजिया अपनी गलती मान लेती है, बोलती है पापा पापा आप अपने पेपर मत ढूंढो, मैंने ही गलती से उन पेपरों को कुशन के अंदर डाल दिया है। वो इस रीज़न को भी एक्सप्लेन करती है कि पापा मैंने ऐसा क्यों करा, लेकिन जो उसके फादर थे वो बहुत गुस्से में थे, वो कुछ भी नहीं सुनना चाहते थे। तो वो केजिया से बोलते हैं अपना हाथ आगे करो, और ज़ोर से केजिया को रूलर से मारना शुरू कर देते हैं। बेचारी केजिया रोती रहती है, लेकिन उसके पापा बिल्कुल भी उसके ऊपर दया नहीं करते। केजिया को समझ में नहीं आता कि आखिरकार मुझे ये पनिशमेंट क्यों मिली है, जबकि मैंने तो अपनी गलती मान ली। तो इसको इस चीज़ का बहुत दुख होता है। बिटरली मतलब कि एक तरीके से आप समझते हो कड़वापन महसूस होता है, जैसे हम बोलते हैं ना कि अंदर से कड़वा कड़वा फील हो रहा है, हमें बहुत बुरा बुरा फील हो रहा है जब हमारे साथ कुछ बुरा होता है, तो उसको बिटरली फील होता है। हे भगवान तुमने फादर्स को क्यों बनाया? तो केजिया भगवान को ये भी बोल रही होती है कि भगवान तुमने फादर को क्यों बनाया। लेकिन एक शाम का समय होता है जब वो अपने पड़ोस के अंदर, यहाँ से पास से पड़ोस के अंदर जो ये फेंसेस होती हैं इनके अंदर से देख रही होती है कि कुछ बच्चे एक आदमी के साथ खेल रहे हैं। अब ये जो आदमी था ये थे मिस्टर मैकडोनल्ड। मिस्टर मैकडोनल्ड अपने पांच बच्चों के साथ मज़े से गार्डन के अंदर खेल रहे थे। ये सब लोग हंस रहे थे, इंजॉय कर रहे थे और मस्ती मजाक कर रहे थे। केजिया को समझ में आ जाता है कि सारे के सारे फादर एक जैसे नहीं होते, कुछ फादर अच्छे भी होते हैं, कुछ फादर प्यार भी करते हैं अपने बच्चों को, उनकी केयर भी करते हैं, जैसे कि मिस्टर मैकडोनल्ड। और कुछ फादर बहुत क्रूअल भी होते हैं, मतलब कि निर्दयी, प्यार ना करने वाले, गुस्सा करने वाले। तो उसको समझ में आ जाता है कि जो उसके फादर हैं वो काफ़ी ज़्यादा क्रूअल हैं, निर्दयी हैं, गुस्सा करने वाले हैं, उसे प्यार नहीं करते। लेकिन कुछ समय बाद ही केजिया की सोच बदल जाती है। ऐसा क्यों होता है? एक दिन की बात होती है, केजिया की मदर की रात को तबीयत खराब होती है। ग्रैंड मदर केजिया की मदर के साथ हॉस्पिटल में जाती है। केजिया घर पर अकेली रह जाती है और उसके साथ होती है उसकी कुक। अब कुक के साथ केजिया आराम से होती है। डे काफ़ी अच्छे से गुजरता है, दिन काफ़ी अच्छे से गुजरता है, लेकिन रात को कुछ इश्यूज आना शुरू होते हैं। केजिया अचानक से रात में बीच में उठ जाती है, जोर जोर से चिल्ला रही होती है, बचाओ बचाओ, क्योंकि केजिया को एक खतरनाक सपना आया होता है। हॉरिबल नाइटमेयर। नाइटमेयर का मतलब कि सपना।
हॉरिबल, बड़ा ही खतरनाक। तो केजिया ज़ोर ज़ोर से रो रही थी, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। जैसे ही वो अपनी आंखें खोलती है, वो देखती है कि उसके फादर उसके साथ में बेड पर लेटे हुए हैं। उसको अपनी गोद में लेते हैं उसके फादर, अपने हाथों से उठाते हैं और कंफर्टेबल करते हैं उसको कि बेटा ऐसे दुखी मत हो, परेशान क्यों हो रही हो। उसके फादर बोलते हैं कि देखो ऐसा करो, तुम जो तुम्हारे पैर ठंडे हो रहे हैं तो मेरे फीट्स के अगेंस्ट इन्हें रब कर लो, जिससे कि थोड़े से तुम्हारे फीट वार्म हो जाएं। केजिया को बहुत कंफर्टेबल और सेफ महसूस होता है। वो बोलती है वाह, मेरे तो मज़े आ गए। It was then she realised, Kezia को अब रियलाइज हो जाता है कि जो उसके फादर हैं वो एक जाइंट नहीं है, मतलब एक इतने बड़े से दिखने वाले इंसान नहीं है, बल्कि अच्छे इंसान भी हैं। केजिया को ये भी महसूस होता है कि जो उसके फादर हैं वो उसे बहुत प्यार करते हैं और उसकी केयर भी करते हैं, लेकिन उनका थोड़ा सा तरीका अलग है। जैसे मिस्टर मैकडोनल्ड का तरीका था, क्या था मिस्टर मैकडोनल्ड का तरीका? बच्चों के साथ खेलते थे, हंसी हंसते थे, मजाक करते थे, लेकिन जो उसके फादर थे उनका कुछ ऐसा तरीका नहीं था। उसको ये भी रियलाइज हो जाता है केजिया को कि फादर को दिन भर काम करना पड़ता है। काम क्यों करते हैं वो? जिससे कि घर के लिए कमा सकें, कमा सकें तो केजिया स्कूल जा सकेगी, अच्छे अच्छे फ़ोन खरीद सकेगी, अच्छी अच्छी खाने की चीज़ें खा सकेगी। और फिर जब शाम तक उसके फादर आते हैं जॉब से तो बेचारे बहुत थक जाते हैं, इसी वजह से केजिया के साथ नहीं खेल पाते। यहीं पर हमारा ये चैप्टर ख़त्म होता है। I hope आपको कुछ समझ में आया होगा इस चैप्टर से। क्या किसी के फादर केजिया जैसे हैं, बहुत गुस्से वाले, डांट देते हो हर चीज़ के ऊपर? कमेंट ज़रूर करना। क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए है, केजिया का जो एफर्ट था टू प्लीज़ हर फादर, अपने फादर को खुश करने का, आखिरकार उससे उसके फादर दुखी क्यों हुए, परेशान क्यों हुए, ऐसा क्यों हुआ था? आपको कमेंट करना है कि उसके फादर नाराज़ क्यों हो गए थे इस वजह से। यहीं पर ये चैप्टर खत्म होता है। इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। सब्सक्राइब के साथ में एक ज्वाइन का बटन है, उस पर क्लिक करके मेंबर ज़रूर बनना, क्योंकि आपको मिलने वाले हैं सैम्पल पेपर, नोट्स और साथ में शाउट आउट अगर आप मेंबर बनते हो। So thank you so much for watching this video. See in the next video. Bye bye till then. Manu से ज्ञान लेते रहो और इसी तरीके के और भी वीडियोस देखते रहो।